हेलो दोस्तों, I am Deep from ias with harimohan. हमारे चैनल में आपका स्वागत है। जैसा कि हमने पहले ही बताया है कि हम current affairs related issues and articles को क्वेश्चन आंसर्स के रूप में डिस्कस करेंगे, जो कि UPSC एग्जाम के दृष्टिकोण से अति महत्वपूर्ण होंगे। आज के हमारे क्वेश्चंस Ecology and Environment से रिलेटेड है, जो जीएस पेपर थर्ड के सब्जेक्ट हैं। तो आइए दोस्तों, इन क्वेश्चंस के बारे में डिटेल में डिस्कस करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, भारतीय वन्यजीव संस्थान के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन है, भारतीय वन्यजीव संस्थान पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय की निगरानी में कार्य करता है। दूसरा कथन है, भारतीय वन्यजीव संस्थान की स्थापना उन्नीस सौ बयासी में हुई और इसका मुख्यालय चेन्नई में स्थित है। उपयुक्त कथनों में से कौन सा सत्य है? ऑप्शन ए केवल एक, ऑप्शन बी केवल दो, ऑप्शन सी एक और दो दोनों, ऑप्शन डी न तो एक नहीं दो। दोस्तों, इसके लिए आपको दस सेकंड का टाइम दिया जाता है। I hope आपने अपना आंसर चूज कर लिया होगा। इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए केवल एक। दोस्तों, आइए भारतीय वन्यजीव संस्थान के बारे में डिटेल में डिस्कस करते हैं। भारतीय वन्यजीव संस्थान भारत सरकार के पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के निगरानी में कार्य करता है। यह एक स्वायत्त संस्थान है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ बयासी में हुई तथा इसका जो मुख्यालय है वो देहरादून उत्तराखंड में स्थित है, ना कि चेन्नई में। अतः इस संदर्भ में पहला कथन सत्य है और दूसरा कथन असत्य है। भारतीय वन्यजीव संस्थान की कुछ विशेषताएं भी है। इसकी पहली विशेषता है, आज भारतीय वन्यजीव संस्थान वाइल्ड लाइफ इंडियन इंस्टीट्यूट एक अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त संस्थान बन चुका है, जो वन्यजीव अनुसंधान एवं प्रबंधन के लिए प्रशिक्षण कार्यक्रम संचालित करता है। इसकी दूसरी विशेषता है कि यह संस्थान पूरे देश में जैव विविधता के मुद्दे से संबंधित अनुसंधान कार्यक्रम भी चलाता है। भारतीय वन्यजीव संस्थान के कुछ उद्देश्य भी हैं। पहला उद्देश्य है वन्यजीव संसाधनों पर वैज्ञानिक ज्ञान को समृद्ध करना।
इसका दूसरा उद्देश्य है वन्यजीव संरक्षण एवं प्रबंधन के लिए कार्मिकों को विभिन्न स्तरों पर प्रशिक्षित करना। इसका तीसरा उद्देश्य है वन्यजीव प्रबंधन संबंधी विशेष समस्याओं पर सूचना एवं सलाह देना। इसका चौथा उद्देश्य है वन्यजीव तथा प्राकृतिक संसाधन संरक्षण पर अंतर्राष्ट्रीय महत्व के क्षेत्रीय केंद्र के रूप में विकास करना। दोस्तों, भारतीय वन्यजीव संस्थान का ये टॉपिक यहीं समाप्त होता है। हमारा अगला और दूसरा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन से प्राथमिक प्रदूषक हैं? कथन एक सल्फर डाइऑक्साइड, कथन दो अमोनिया, कथन तीन कार्बन डाइऑक्साइड, कथन चार नाइट्रोजन डाइऑक्साइड। उपयुक्त कथनों में से कौन से सही है? ऑप्शन ए केवल दो, ऑप्शन बी केवल दो तीन चार, ऑप्शन सी केवल एक दो तीन, ऑप्शन डी एक दो तीन और चार। दोस्तों, इसके लिए आपको 10 सेकंड का टाइम दिया जाता है। I hope आपने अपना आंसर चूज कर लिया होगा। इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी एक दो तीन और चार। दोस्तों, प्रदूषक के से पहले हमें प्रदूषण के बारे में जानना होगा। मानव गतिविधियों के फलस्वरूप पर्यावरण में अवांछित पदार्थों का इकट्ठा होना ही प्रदूषण कहलाता है और जो पदार्थ पर्यावरण को प्रदूषित करते हैं उन्हें प्रदूषक पॉल्यूटेंट कहते हैं। प्रदूषक वे भौतिक, रासायनिक या जैविक पदार्थ होते हैं जो अनजाने ही पर्यावरण में प्रवेश कर जाते हैं और प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से मानव समाज और अन्य जीवधारियों के लिए हानिकारक साबित होते हैं। प्रदूषकों को दो भागों में विभाजित किया जा सकता है, प्राथमिक प्रदूषक और द्वितीयक प्रदूषक। प्राथमिक प्रदूषक वे प्रदूषक होते हैं जो प्रकृति में अपने मूल रूप में रहकर ही प्रदूषण फैलाते हैं, जैसे DDJ, plastic, carbon monoxide, carbon dioxide, nitrogen dioxide, sulphur dioxide, ammonia इत्यादि। द्वितीयक प्रदूषक वे प्रदूषक होते हैं जो प्राथमिक प्रदूषकों की अंतर्क्रिया से निर्मित होते हैं। द्वितीयक प्रदूषक जैसे पेरोक्सी एसिटिल नाइट्रेट का निर्माण नाइट्रोजन ऑक्साइड एवं हाइड्रोकार्बन की अंतर्क्रिया से होता है। इसके अलावा ओजोन, अमोनिया, नाइट्रिक अम्ल इसी के अंतर्गत आते हैं। अतः इस संदर्भ में आपके चारों ऑप्शन सही है जो कि प्राथमिक प्रदूषक में आते हैं। I hope आपको ये इन्फॉर्मेशन जो Ecology and Environment से रिलेटेड है पसंद आई होगी। अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन पसंद आई हो तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। दोस्तों, आज के लिए इतना ही। हम फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक, एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ। धन्यवाद।